नमस्कार। आयुर्वेद के मुख्य दो प्रयोजन है, स्वास्थ्य रक्षण एवं व्याधि निवारण। स्वास्थ्य रक्षण के बारे में हमने पिछले कई वीडियो में देख लिया है। अब शुरू करते हैं व्याधि निवारण के विषय में, यानी कि चिकित्सा के विषय में। अब जैसे स्वस्थ रहने के लिए स्वस्थ वृत्त, ऋतुचर्या, दिनचर्या को जानना जरूरी होता है, इसी तरह से व्याधि निवारण यानी चिकित्सा के लिए फंडामेंटल्स को, बेस को जानना बहुत जरूरी होता है। आयुर्वेद का बेस विभिन्न प्रकार के सिद्धांत है, इसलिए आयुर्वेद के मूल सिद्धांत क्या है, आयुर्वेद के मूल सिद्धांत कैसे कार्य करते हैं, आयुर्वेद के मूल सिद्धांत का क्या महत्व है, ये सारी बातों को जानने से हम अच्छी तरह से चिकित्सा कर सकते हैं। और आयुर्वेद में बताया गया है कि ऐसा जो वैद्य है जो सिद्धांतों को जानता है वही चिकित्सा कर पाता है। सिद्धांत को जाने बिना जो वैद्य चिकित्सा करता है उसको वैद्य नहीं अपितु कुवैद्य कहा गया है, और इसको कहीं-कहीं यम किंकर की भी उपमा दी गई है। इसलिए बताया गया है हमारे ग्रंथों में कि सुश्रुतो न श्रुतो येन वाग्भटो नैव वाग्भटः नाधीतश्चरको येन सवैद्यो यमकिंकर। यानी कि सुश्रुत जिसने सुना नहीं, वाग्भट जिसको वाग्भट नहीं है, कंठस्थ नहीं है, और चरक के चिकित्सा सिद्धांतों को जो जानता नहीं है वो वैद्य नहीं है अपितु यम का दूत है, सवैद्यो यम किंकरा। तो इसलिए चरक के चिकित्सा सिद्धांत जो बताए हैं, चरकस्तु चिकित्सित है, यानी कि चिकित्सा सिद्धांतों की बात आए तब तब चरक की मुख्यता वहां पर रहेगी। इसलिए चरक के इस चिकित्सा सिद्धांतों को जानने के लिए कुछ बेस हमको पता होना चाहिए, कुछ दार्शनिक परिभाषा पता होनी चाहिए, और खास करके यदि आप आयुर्वेद के विद्यार्थी हैं तब तो आपको ये जानना अनिवार्य है। आप यदि नेचुरोपैथी के या और किसी भी पथी के डॉक्टर हैं तो कहीं ना कहीं ये सिद्धांत आपके यहाँ भी काम कर रहे हैं। और यदि हस्ति तदन्यत्र यन्नेहास्ति न तत्क्वचिते, आयुर्वेद के सिद्धांत के अनुसार अन्यत्र अन्यत्र जो जो पथी काम कर रही है उसमें भी आयुर्वेद के वही फंडामेंटल्स काम कर रहे हैं। वो चाहे नेचुरोपैथी की जल चिकित्सा इत्यादि हो या मड चिकित्सा हो या कोई भी प्रकार की हो, वहाँ पर आयुर्वेद के पंचकर्म के सिद्धांत काम करते हैं। और निदान एवं चिकित्सा के विषय पे वहाँ पर पंचभूत या त्रिदोष सिद्धांत अवश्य काम करते ही रहते हैं। इसलिए न केवल आयुर्वेद के चिकित्सकों को, न केवल आयुर्वेद के विद्यार्थियों को, अपितु नेचुरोपैथ के सारे विद्यार्थियों को, एलोपैथ के डॉक्टरों को, एलोपैथ के विद्यार्थियों को, होम्योपैथ के डॉक्टर्स एवं विद्यार्थियों को ये सिद्धांत जानना बेहद जरूरी होता है, क्योंकि आयुर्वेद के ये मूल सिद्धांत, मूलभूत सिद्धांतों के आधार पर ही अनेक पथियों का निर्माण हुआ है। तो चलिए देखते हैं आयुर्वेद के मूल सिद्धांत क्या-क्या है और आसानी से उदाहरण के साथ हम कैसे उसको समझ सकते हैं। तो सबसे पहले है फंडामेंटल्स ऑफ ayurveda, यानी कि आयुर्वेद के मूलभूत सिद्धांत।
तो सर्वप्रथम हम देखते हैं आयुर्वेद के मूलभूत सिद्धांत। मूलभूत यानी कि फंडामेंटल्स के रूट कहे जाने वाले और सिद्धांत यानी क्या उसको हम समझे समझते हैं। सिद्धांत हम बहुत बार उपयोग करते हैं कि ये मेरा सिद्धांत है, मैं सिद्धांतवादी हूँ, या तो ये फला फला महापुरुष सिद्धांतवादी थे। तो सिद्धांत यानी क्या? तो सिद्ध अंतः यानी कि जो कंक्लूजन निकला हुआ है अनेक प्रयोगों के अंत में उसको सिद्धांत कहते हैं। उसी को दार्शनिक परिभाषा में चरक संहिता में बताया गया है कि सिद्धांतो नाम सह, यानी कि सिद्धांत उसको कहते हैं। यह परीक्षके ही, यानी कि जो परीक्षा करता है उस उसने क्या क्या कहा है, परीक्षके ही यानी कि जो परीक्षा करता है उसने, बराबर बहुविधम परीक्ष्य यानी कि बहुत बार परीक्षा करने के बाद, एक बार दो बार नहीं, बहुत बार परीक्षा परीक्षा करने के बाद हेतुभिश्च साधयित्वा, इतना ही नहीं उसने परीक्षा की है, लेकिन दूसरों के लिए जो जरूरी होता है उसके रूट्स को देना, उसके कारणों को बताना, उसका कार्य कारण भाव जोड़कर हेतुभिश्च साधयित्वा स्थाप्यते निर्णयः, यानी कि जो निर्णय को स्थापित करता है वो सिद्धांत कहा जाता है। यानी कि अनेक प्रयोगों के अंत में वो छांटता जाता है कि इससे ये होगा, इससे ये होगा। सौ बातों से पचास बातें होगी, तो ये सौ बातें हैं वो रूट में है, इससे पचास बातों का परिणाम आएगा। खुद के ऊपर देखता है, दूसरों के ऊपर देखता है, ऐसे बहुत लोगों के ऊपर एक ही तरह का जब परिणाम प्राप्त होता है तब ये माना जाता है कि चाहे कहीं पर भी ये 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 काम करेंगे तो ये ये परिणाम प्राप्त होगा। जैसे कि पानी को यहाँ या विश्व में कहीं पर भी उबाले तो कुछ सेल्सियस पानी को उबाला जाए तो वो वाष्प बन जाती है, तो वाष्प कहीं पे कहीं पे भी बनेगी। प्यास लगी तो पानी कहीं पे भी पिएंगे तो प्यास बुझेगी। भूख लगी है तो आहार कहीं पर भी लेंगे तो वो आहार का गुण जो तृप्ति करना है वो तृप्ति होगी। तो ये जो सिद्धांत सार्वत्रिक है उसको सिद्धांत कहा जाता है। जो सार्वत्रिक होता है, जो कुछ कार्य कारण भाव सहित होता है कि ये उसके कारण है और ये कार्य है। कारण ज्ञात भी हो सकते हैं, अज्ञात भी हो सकते हैं। इसके लिए सूक्ष्म बुद्धि चाहिए सिद्धांतों को समझने के लिए। इसके लिए यहाँ पर सिद्धांत का अर्थ समझाया। न्याय दर्शन में आप देखेंगे ये सारा जो विषय आप अभी पढ़ रहे हैं आयुर्वेद के सिद्धांत का, तो जैसे आपको यदि एमबीबीएस करना है तो केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिर फिजिक्स की ज़रूरत होती है, फिजिक्स पढ़ने की, बायोलॉजी पढ़ने की या केमिस्ट्री पढ़ने की ज़रूरत होती है। दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि वही फिजिक्स, वही केमिस्ट्री, वही बायोलॉजी हम आयुर्वेद पढ़ने के लिए हमको पढ़ना पड़ता है। मैं अंडर दी लाइन बोल रहा हूँ, हमको पढ़ना पड़ता है। आयुर्वेद पढ़ने के लिए मॉडर्न फिजिक्स की, मॉडर्न केमिस्ट्री की, मॉडर्न बायोलॉजी की कम ज़रूरत है या तो बहुत ही कम ज़रूरत है।
लेकिन आयुर्वेद का जो फिजिक्स है न्याय दर्शन, वो न्याय दर्शन पढ़ने की बहुत ज़रूरत है। या तो न्याय दर्शन पढ़े बिना जो वैद्य होते हैं, पूज्य गुरुजी कहते थे कि वो वैद्य को भी न्याय बाद में पढ़ना चाहिए, तभी वो आयुर्वेद को न्याय दे पाएंगे। जो न्याय दर्शन नहीं पढ़ते हैं वो आयुर्वेद के ग्रंथों को, आयुर्वेद की संहिताओं को, आयुर्वेद के चिकित्सा के उपक्रमों को न्याय नहीं दे पाएंगे। इसलिए ये जो विषय शुरू किया है, एक परंपरा पूज्य धन्वंतरी जी की कृपा से परम पूज्य विश्वनाथ दातार गुरु जी की परंपरा रही, जिसमें भारत का एक यूनिक संयोग हुआ जो लगभग आपको पूरे भारत में या पूरे विश्व में नहीं मिलेगा, वो है न्याय और आयुर्वेद का संगम। ज़्यादातर जो लोग आयुर्वेद जानते हैं वो न्याय दर्शन नहीं जानते हैं, जो लोग न्याय दर्शन जानते हैं उसको आयुर्वेद का कुछ पता नहीं होता है। लेकिन ये दोनों का कॉम्बिनेशन, और ऐसा नहीं कि मात्र कॉम्बिनेशन, एक उत्तम तरीके का कॉम्बिनेशन ये भारतवर्ष में संस्कृति आर्य गुरुकुलम ने किया। और ये गुरुकुलम अभी न्याय दर्शन के साथ दार्शनिक परिभाषाओं और बेस के साथ, जो बहुत ही कम कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है, ये बेस के साथ आयुर्वेद पढ़ाने की शुरुआत कर रहा है। तो इसलिए अभी हम देखते हैं पहले तो सिद्धांत क्या होता है। सिद्धांत की व्याख्या हमने देखी चरक संहिता के अनुसार। अब देखते हैं न्याय दर्शन में क्या बताया है। न्याय दर्शन में ये बताया गया है न्याय सूत्र में कि विमृश्य पक्ष प्रतिपक्षाभ्याम अर्थावधारणम निर्णयः, यानी कि विमृश्य पक्ष प्रतिपक्षाभ्याम, पक्ष और प्रतिपक्ष को अच्छी तरह से विचार करके विमृश्य अर्थावधारणम, अर्थ का जो अवधारण करते हैं, कंक्लूजन निकालते हैं, ऐसा जो निर्णय करते हैं, इसको कहते हैं सिद्धांत, यानी कि उसको न्याय दर्शन के अनुसार सिद्धांत कहते हैं। देखिए कितना पास पास में जा रहा है। चरक संहिता में महर्षि चरक ने भी उसी को आधार रखते हुए यहाँ पर बैठे बैठा न्याय दर्शन ले लिया है, ताकि वो अच्छी तरह से आयुर्वेद को समझा पाए, आयुर्वेद के सिद्धांतों को समझा पाए। चलिए न्याय दर्शन और आयुर्वेद के साथ हम चलते हैं, कितने प्रकार के सिद्धांत है। तो यहाँ पर न्याय दर्शन में बताया है, और उसके बाद चरक संहिता में भी ये पंक्ति टू पंक्ति एज it is बताया है। सच चोक्तः चतुर्विधः, चरक संहिता का ये वाक्य है। सर्वतंत्र प्रतितंत्र अधिकरण अभ्युपगम सिद्धांतश्चेति, यानी कि वो चार प्रकार के होते हैं, सर्वतंत्र सिद्धांत, प्रतितंत्र सिद्धांत, अधिकरण सिद्धांत, अभ्युपगम सिद्धांत। आपको आसानी से याद रहे इसके लिए चार आप याद रखिए। पहले पहले सर्व प्रति अधि अभ्यु, यानी कि सर्व, सर्वतंत्र सिद्धांत, प्रतितंत्र सिद्धांत, अधिकरण सिद्धांत, अभ्युपगम सिद्धांत, ये चार सिद्धांत होते हैं। आयुर्वेद के फंडामेंटल में भी ये सिद्धांतों का उपयोग किया गया है, जो न्याय दर्शन पढ़ते वक्त ये सिद्धांत जानने बहुत जरूरी होते हैं, बराबर है। अब सबसे पहले देखते हैं सर्वतंत्र सिद्धांत क्या होता है।
तो यहाँ पर चरक संहिता में बताया गया, तत्र सर्वतंत्र सिद्धांतो नाम तस्मिन् तस्मिन् सर्वस्मिन् तंत्रे तत्तत् प्रसिद्धम यथा सन्ति निदानानि सन्ति व्याधयः सन्ति सिद्धि उपायाः साध्यानाम इति। कोई कोई सिद्धांत ऐसे होते हैं जिसमें सभी शास्त्रों में एक तरह का ही बताया गया है, बराबर है, एक तरह की ही बात आती है, जैसे कि बराबर अलग अलग बातें नहीं आती है, तो वो कहते हैं सर्वतंत्र। सर्वतंत्र यानी सब जगह पर स्वीकृत हो ऐसे सिद्धांत, ऐसी बातें, ऐसी बातों जिसमें आती है उसको एक फोल्डर में करेंगे हम सर्वतंत्र सिद्धांत में, बराबर है। मानी कि इसमें सबकी सहमति है, बराबर, सब लोग ये मानते हैं, तो इसको कहते हैं सर्वतंत्र सिद्धांत। सर्वतंत्र सिद्धांत की व्याख्या करते हुए न्याय दर्शन में महर्षि गौतम ने बताया है अविरुद्ध तंत्रे अधिकृतो अर्थः सर्वतंत्र सिद्धांत। देखिए रमणीय भाषा, बिल्कुल संक्षिप्त में क्या बता दिया न्याय दर्शन में, कम शब्द और ज्यादा अर्थ, ये न्याय दर्शन की एक विशेषता है। क्योंकि जैसे व्याकरण में ही अर्धमात्रा लाघवेन पुत्र जन्मोत्सवम मन्यन्ते वैयाकरणाः, वैयाकरण लोग माने जो व्याकरण शास्त्र पढ़ते हैं वो अर्धमात्रा का लाघव हो जाए, अर्धमात्रा कम बोलनी पड़े, लिखनी पड़े, तो पुत्र जन्म के जैसा आनंद प्राप्त होता है। इतना ध्यान रखना पड़ता है सूत्र बनाते वक्त। न्याय दर्शन में बताया गया महर्षि गौतम ने सर्वतंत्र सिद्धांत किसको कहते हैं, उन्होंने बताया अविरुद्ध तंत्र अधिकृतो अर्थः, सब जगह जिसका विरोध न हो, अविरोध हो सभी तंत्रों में, जो ऐसा अधिकृत अर्थ है उसको सर्वतंत्र सिद्धांत कहते हैं। जैसे क्या बताया, निदानानि, यानी कि निदान की बात आपको पता होगी, निदान यानी कारण होता है, तो निदानानि, निदानानि यानी कि क्या होगा, कारण, रोग के कारण होते हैं, उसमें कोई तकलीफ नहीं है, रोग के कारण होते हैं, बराबर है, ये सब मानते हैं। कोई भी पथी में देखो, एलोपैथी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, सब जगह पर ऐसा होगा कि रोग होगा तो उसका कोई ना कोई ज्ञात या अज्ञात कारण होगा, दृष्ट या अदृष्ट कारण होगा, बराबर है। तो ये एक हो गया निदानानि। फिर अनेक प्रकार के रोग होते हैं, रोग के अनेक प्रकार हैं, सभी पथियों में माना गया है रोग के अनेक प्रकार हैं। उसके बाद साध्य रोगों के उपाय है, बराबर है कि जो रोग साध्य होता है उसके उपाय अवश्य ही होते हैं, सभी पथी में इसको माना गया है। तो ये होते हैं सर्वतंत्र सिद्धांत। इसको सर्वतंत्र में यानी कि सभी जगह पर एक सरीखे एक ही रीति से उसको स्वीकार किया गया है, उसको कहते हैं सर्वतंत्र सिद्धांत। ऐसे आप बहुत सारी बातें देख सकते हैं, जैसे कि व्याधि की चिकित्सा करनी चाहिए, तो ये भी एक सिद्धांत हो गया कि यार रोग हो गया तो आकाश पर नहीं छोड़ सकते हैं, उसकी चिकित्सा करनी चाहिए। वो चिकित्सा भी तर्क युक्ति से करनी चाहिए, यानी कि किसी भी दवाई किसी भी रोग में दे दी ऐसा नहीं होना चाहिए, अपितु उसका विमृ तर्कबद्धता से, युक्ति से कौन सी दवाई कब किस रोग में देनी है वो भी एक जानना चाहिए, वो भी एक सर्वतंत्र सिद्धांत है। बाद में कोई भी रोग है उसको मिटने में देर लगती है, अलग अलग रोगों में अलग अलग काल काल का प्रभाव होता है, अलग अलग काल के अनुसार उसकी रो, रो, मतलब ट्रीटमेंट होनी चाहिए, ये भी एक सिद्धांत है। तो ऐसे कई सिद्धांत है जो सभी पथियों में एक तरीके से स्वीकृत किया गया है, तो उसको कहते हैं सर्वतंत्र सिद्धांत। वो चाहे औषध के संबंधित सिद्धांत हो, वैद्य के संबंधित सिद्धांत हो, वो चाहे परिचारक संबंधित सिद्धांत हो, या तो फिर अनेक प्रकार के काल, दिशा इत्यादि इत्यादि अनेक प्रकार से संबंधित सिद्धांत हो, वो सर्वपथियों में वो सिद्धांत जो सर्व स्वीकृत किए गए हैं उसको सर्वतंत्र सिद्धांत कहते हैं। अब आगे हम देखते हैं प्रतितंत्र सिद्धांत को। तो प्रतितंत्र सिद्धांत यहाँ पर आप याद रखेंगे, दूसरा सिद्धांत प्रतितंत्र सिद्धांत है, उसको चरक संहिता में ये व्याख्या बताते बताइए। प्रतितंत्र सिद्धांतो नाम तस्मिन तस्मिन एकैकस्मिन तंत्रे, यहाँ पर सर्वस्मिन तंत्रे, यहाँ पर एक एक एकैकस्मिन तंत्रे तत्तत् प्रसिद्धः, बराबर है। कोई कोई तंत्रों में जो प्रसिद्ध है लेकिन सब में प्रसिद्ध नहीं है, सब में वो स्वीकार्य नहीं है, इसको प्रतितंत्र सिद्धांत कहते हैं, बराबर है। यहाँ पर यह भी बताया गया है न्याय दर्शन में कि समान तंत्र सिद्ध परतंत्र असिद्ध सह प्रतितंत्र सिद्धांत, बराबर है। समान तंत्र सिद्ध, हमारे जैसे समान लोग हैं उसको मानते हैं, लेकिन परतंत्र असिद्ध, दूसरे शास्त्रों में उसको स्वीकार नहीं किया गया है, उसको प्रतितंत्र सिद्धांत कहते हैं। न्याय दर्शन का ये सूत्र एक एक उनतीस पे दिया गया है, यानी कि न्याय दर्शन आप पढ़ेंगे महर्षि गौतम का, तो उसमें ये मैं जो बोल रहा हूँ वो सूत्र आपको जानने को मिलेगा, उसका ही अर्थ सरल तरीके से चरक संहिता में दिया गया है। चलिए देखते हैं ऐसे कौन से सिद्धांत है वो हम देखते हैं। जैसे आयुर्वेद में षड रस का सिद्धांत है, बराबर है, षड रस आयुर्वेद मानता है। अब और वो आयुर्वेद के एक समान तंत्र वाले ऋषि मुनि ये मानते हैं, कोई कोई ऋषि मुनि आठ रस मानते हैं। कितने रस मानते हैं? आठ रस। षड रस का सिद्धांत है वो प्रतितंत्र सिद्धांत है, सब नहीं मानते हैं। जो चरक संहिता में स्वीकार किया गया वो छह रस का है, लेकिन और तंत्र में आठ रस भी मानते हैं, बराबर है। मॉडर्न में आप माने तो चार रस मानते हैं, अजीनोमोटो वो पांचवा रस मानते हैं। आपको पता है अजीनोमोटो नाम का एक केमिकल आता है, उसका टेस्ट जो आता है उसको पांचवा टेस्ट गिना गया है। मॉडर्न में चार रस है, ऋषि मुनि आठ मानते थे कोई कोई, और आयुर्वेद के जो बहुत सारे ग्रंथ है उसमें स्वीकृत किया हुआ सिद्धांत प्रतितंत्र सिद्धांत है वो छह रस का है। न्याय दर्शन में भी यही छह रस की बात, मधुर अम्ल लवण कटु कषाई तिक्त भेदात षड्विध रसः, बराबर। तो ये बात न्याय दर्शन में भी स्वीकृत की गई है छह रसों की। तो छह रस है वो मुख्यता से है, मुख्यता से है, लेकिन सर्वतंत्र सिद्धांत नहीं है, क्योंकि सब नहीं मानते हैं, मुख्य धारा में माने जाते हैं, लेकिन और भी मत इसमें पड़ते हैं। कोई आठ मानता है, कोई चार मानता है, बराबर, कोई दस भी मानता है। तो इसके लिए इसको माना गया है प्रतितंत्र सिद्धांत। इसी तरह से जैसे हमने रस की बात की, ऐसे ज्ञानेंद्रियों की बात है। कोई कोई लोग छह ज्ञानेंद्रिय को मानते हैं। भगवत गीता आप पढ़ेंगे, मनःषष्ठान इंद्रियाणि प्रकृति स्थाने कर्षति, मन को छठी इंद्रिय माना गया है, मनःषष्ठान इंद्रियाणि। तो पांच ज्ञानेंद्रिय और छठी मन भी ज्ञानेंद्रिय माना गया है, लेकिन आयुर्वेद में पांच ही ज्ञानेंद्रिय है, मन ज्ञानेंद्रिय नहीं है। तो इस तरह से ज्ञानेंद्रियों की बात आए तो कोई पांच मानता है, कोई छह मानता है, तो ये भी प्रतितंत्र सिद्धांत में आ गया, लेकिन पांच सबसे व्यापक है, इसके लिए प्रतितंत्र सिद्धांत में लिया गया। ऐसे ही तीन दोष माने गए हैं, त्रिदोष आयुर्वेद का सिद्धांत प्रसिद्ध है, लेकिन चार दोष भी माने गए हैं बहुत जगह पर, तो ये भी कहाँ पर आएगा, प्रतितंत्र सिद्धांत में आएगा। तो इसी तरह से जो जो वस्तु ये अभी हम मान रहे हैं मुख्य धारा में चल रही है, लेकिन उसके बहुत सारे शास्त्रज्ञों, बहुत सारे ऋषि मुनि उसमें सहमत नहीं है, वो उसको हम कहते हैं प्रतितंत्र सिद्धांत। सभी सहमत हो ऐसा नहीं है, इसके और भी मतलब और भी विकल्प है, और भी इस इसका मत है। देखिए ये कितना ज़रूरी है। जैसे एलोपैथी देखेंगे आप तो चार सिद्धांत अभी मॉडर्न साइंस में चार रस मान रहे हैं, तो हमको लगा ये नया आया है, नया नहीं है। उस समय पर भी ऋषि मुनियों में विप्रतिपत्ति थी, यानी कि ये प्रतितंत्र सिद्धांत में लिया गया है। ज्यादातर बातें जो प्रतितंत्र सिद्धांत में ली गई है वही आज नए नए रूप में आ रही है। देखिए रसों के ऊपर वहां से विवाद था, आज चार रस आ गए तो हमको लगा चार रस नए आए, छह रस पहले थे, ये चार की बात बता रहे हैं, वो नया नहीं है, पहले से ही उसमें भी प्रतिपत्ति थी। और भारत देश में ऋषि मुनि इतने व्यापक स्तर के स्वीकृति वाले थे कि जो अपने साथ कुछ मतों में नहीं है उसका भी स्वीकरण करके उसके मत से उसका मत दिया जाता था। जैसे गर्भावक्रांति शारीर आप पढ़ेंगे तो उसमें बहुत सारी बातें इसमें बताई गई है, हमने वो ऋषि परिषद के वीडियो में ली ली है। आप देखिएगा ऋषि परिषद के हमारे वीडियो आचार्य मेहुल भाई चैनल पर है। तो वो ऋषि परिषद में पहले कौन सा अंग आता है, इसमें ऋषि मुनियों ने बहुत सारी बातें बताई है कि ई मौदगल्य ये कहते हैं, आत्रेय ये कहते हैं, वो फला फला ऋषि ये बताते हैं कि पहले कौन सा अंग आएगा, पहले कौन से अंग की अभिव्यक्ति होगी, मन आएगा कि नहीं आएगा, वो पूरा के पूरे प्रतितंत्र सिद्धांत का वहां वर्णन दिया गया है। बराबर है, मतलब सब नहीं मानते हैं एक सरीका, लेकिन मुख्य धारा में हम जो मानते हैं वो मुख्य धारा है, और भी धाराएं इसमें होती है, और भी धाराएं प्रसिद्ध है, उसका भी ज्ञान आपको होना चाहिए। तो इसको कहते हैं प्रतितंत्र सिद्धांत। अब बहुत महत्व का सिद्धांत आता है वो होता है अधिकरण सिद्धांत। अब देखिए इसकी व्याख्या चरक मुनि ने क्या की है, उसके बाद न्याय दर्शन में उसकी व्याख्या गौतम मुनि ने क्या बताई वो भी मैं आपको बताता जाऊंगा, ताकि आपको ये लगे कि इसका मूल न्याय दर्शन को लिया गया है आयुर्वेद के फिजिक्स के रूप में। और इतना जानकर आपको यदि इच्छा हो न्याय दर्शन पढ़ने की तो अवश्य आप आयुर्वेद का अध्ययन करते करते न्याय दर्शन का अध्ययन अवश्य करिए। इससे आपके आयुर्वेद के जितने भी पदार्थ हैं वो क्लियर हो जाएंगे एकदम। तो इसमें बताया गया है अधिकरण सिद्धांतो नाम सह यस्मिन अधिकरणे प्रस्तूयमाने सिद्धांत सिद्धानि अन्यान्यापि अधिकरणानि भवन्ति। बराबर है, ये ये बताया गया। मैं उसको हिंदी में बता देता हूँ आपको। जैसे कोई एक की सिद्धि करने को गए और एक सिद्धि करते करते और भी वस्तुओं की सिद्धि अपने आप हो गई, तो जिसकी सिद्धि करने के लिए गए थे और दूसरे चार पांच वस्तुओं की सिद्धि ऑटोमेटिक हो गई उसके साथ साथ, तो वो क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है ये सिद्धि इसके साथ हुई। मुख्य ये थे, जैसे कोई एक माँ को आप आमंत्रण देते हैं कि आप भोजन करने के लिए आना, माँ आती है, उसका बेटा एक छः महीने का सात महीने का होता है, वो बच्चे को अलग से आमंत्रण की इनविटेशन की ज़रूरत नहीं होती है, बाय डिफॉल्ट वो माँ आई उसके साथ वो बच्चा आ जाता है, बराबर है। उसके लिए अलग आमंत्रण निमंत्रण की ज़रूरत नहीं होती है। एक को स्वीकार किया, एक को बुलाया तो आपको गिनती कर लेनी है कि उसका बच्चा उसके साथ में ही आएगा, बराबर, उसको अलग इनविटेशन नहीं देना। हाँ, बच्चा पंद्रह सोलह साल का हो गया बाद में अलग दे सकते हैं, लेकिन अभी क्या बताना है कि आप भोजन को आना, लेकिन आपको गिनती कितने की करनी है, उसका छः महीने का बेटा है वो भी साथ में आएगा, क्योंकि वो दोनों साथ साथ रहते चलते हैं। उसी तरह से एक व्यक्ति को आप बुलाते हैं तो वो व्यक्ति कपड़ा पहन कर ही आएगा, उसके कपड़े आएंगे ही, बराबर है, वो आपको जान ही लेना है। व्यक्ति को आमंत्रण देते हैं शरीर को, लेकिन शरीर के साथ जुड़ा हुआ है वो कपड़ा, वो कपड़े के साथ ही कहीं जाता है, कोई चश्मे के साथ जाता है, तो वो पूरा का पूरा एक फंडामेंटल, पूरा का पूरा एक जो कन, जो कहते हैं उसको कि ये पूरा का पूरा एक जो कहते हैं समूह जाता है। वो समूह जब जाता है उसमें अधिकरण सिद्धांत काम करता है। जैसे कि कर्मफल मोक्ष पुनर्जन्म सिद्धांत, इसको मैं न्याय में क्या बताया है गौतम मुनि ने, वो भी मैं बता देता हूँ। अधिकरण सिद्धांत के बारे में महर्षि गौतम ने बताया है, यत् सिद्धो अन्य प्रकरण सिद्धि ही सो अधिकरण सिद्धांत। देखिए कितनी सुंदर भाषा में बताया है, यत् सिद्धो अन्य प्रकरण सिद्धि ही, जे जो सिद्ध होते हुए अन्य प्रकरण भी सिद्ध हो जाते हैं उसको अधिकरण सिद्धांत कहते हैं। जैसे अभी उदाहरण में देता हूं, दोनों आप समझ जाएंगे।
कर्मफल मोक्ष पुनर्जन्म सिद्धांत, न मुक्त कर्मानुबंधिकम कुरुते निस्पृहत्वात्, ये न्याय दर्शन की भाषा है कि न मुक्त कर्मानुबंधिकम, मुक्त हुआ हुआ कर्म को बांधता नहीं है, क्योंकि निस्पृहा होती है, कोई भी इच्छा होती है तो कर्म बंध होता है, कर्म बंध होता है तो जन्म होता है। अब मुक्त हो गया कि वो क्या नहीं करता है, कर्म नहीं करता है, कर्म क्यों नहीं करता है, स्पृहा नहीं होती है। अब इसमें एक सिद्धांत ये प्रस्तुत किया, इति प्रस्तुत्य सिद्धो कर्मफल मोक्ष पुरुष प्रेत्या भावा भवंती। इसमें देखिए एक सिद्धांत स्वीकार किया आत्मा का, आत्मा के अमरत्व का, कि आत्मा मरता नहीं है भाई, पुनर्जन्म पूर्व जन्म शरीर का होता है। तो आत्मा का सिद्धांत स्वीकृत किया तो कर्म का सिद्धांत स्वीकार हो गया। देखिए आप, आत्मा अनादि अनंत है, तो उसके साथ जो किया हुआ कर्म है वो कर्म कौन करता है, तो क्या आत्मा करता है, तो कर्म सिद्ध हो गया। पुण्य पाप सिद्ध हो गए, क्योंकि आत्मा कौन सा शरीर लेगा कौन निश्चित करेगा, पुण्य और पाप निश्चित करेंगे, तो पुण्य पाप का सिद्धांत ऐसे ही सिद्ध हो गया। एक आत्मा स्वीकार किया, आत्मा अकेला स्वीकार नहीं होता है, आत्मा के साथ साथ सारी समाज व्यवस्था सिद्ध हो जाती है। आप देखिए एक आत्मा की स्वीकृति, अभी मॉडर्न में क्या हुआ है, मैकॉले सिस्टम में आत्मा को बाध कर दिया है, केजी से लेकर पीजी तक कहीं पर भी आत्मा की बात नहीं आती है। आत्मा की बात नहीं आती है, इसके लिए चिकित्सक को जो शुद्ध होना चाहिए, शुचिता होनी चाहिए, बराबर है। दक्ष तीर्थार्थ शास्त्राष्टो दुष्ट कर्मा शुचिर भिषक, शुचिर भिषक की बात चली गई, क्योंकि शुचि क्यों रहना है, आत्मा के लिए रहना है। आत्मा शुचि होगा तो हम आगे के जन्म में और बोध पाएंगे, भगवान धन्वंतरी की कृपा और हमारे पर आएगी, हम और शुचिता रखकर अपना आत्मा का विकास करते जाएंगे, बोध को प्राप्त करते जाएंगे। लेकिन आत्मा पढ़ाया नहीं, पहले से बारहवीं क्लास तक आत्मा की बात नहीं आई, कॉलेज में आत्मा की बात समझने में तकलीफ हुई, आत्मा की बात समझ में ही नहीं आई, इसके लिए आत्मा को निकाल दिया, पुण्य पाप चला गया, पुण्य पाप चला गया, शुचिता का कोई अर्थ नहीं रहा। पुण्य पाप चले जाने से कोई भी क्रिया में हमारे जो सिद्धांत है, मूल्य निष्ठा है, वो भी चली गई, क्योंकि वो किस लिए, मैं गलत करूंगा क्यों नहीं, यदि कोई पकड़ने वाला नहीं है, देखने वाला नहीं है, तो फिर मेरा अनुशास्ता कौन है, मैं क्यों गलत न करूं। तो इसके लिए समझाना पड़ेगा कि क्यों गलत न करूं, क्योंकि वो आत्म संबंधित कर्म बंद करेगा, कर्म बंद होने से आत्मा की अवगति होगी, वो कब होगी, आत्मा होगा तब ये सारी बातें ज्वाइन होती जाएगी, साइकिल चक्र बनेगा पूरा। तो एक आत्मा सिद्ध होने से पुण्य पाप सिद्ध हो गए, पूर्व जन्म पुनर्जन्म सिद्ध हो गया, आत्मा सिद्ध होने। इसके लिए हम बार बार बताते हैं, हमारा आत्मा का कोई भाषांतर नहीं हो सकता है। जैसे इंग्लिश में जो सोल है उसका मतलब हमारा आत्मा नहीं है, क्योंकि इंग्लिश का जो सोल है वो मन से जुड़ा हुआ नहीं है, पूर्व जन्म पुनर्जन्म उसके सोल को होता नहीं है। हमारा जो आत्मा है वो सोल नहीं है, क्योंकि उसका पुनर्जन्म और पूर्वजन्म होता है। उसका एक छोर मन से जुड़ा है, आत्मा का एक छोर जो है वो मन से जुड़ा है, तो ये जो होता है वो आत्मा है। आत्मसिद्धि होने से मन सिद्ध हो जाता है, आत्मसिद्धि होने से पुण्य पाप सिद्ध हो जाते हैं, आत्मसिद्धि होने से कर्म का सिद्धांत सिद्ध हो जाता है, आत्मा सिद्ध होने से मतलब ये जो मुक्ति और बंध का जो सिद्धांत है वो भी सिद्ध हो जाता है। आत्मा सिद्ध होने से शुचिता वगैरह जो बातें बताई गई है वो भी सिद्ध हो जाती है। तो एक आत्मा सिद्ध होने से बहुत सारा सिद्ध हो जाता है। तो इसलिए आत्मा की सिद्धि एक होने से ही बहुत सारे सिद्धांत हो जाते हैं सिद्ध, वो बाय डिफॉल्ट सिद्ध हो जाते हैं एक मूल स्वीकार करने से। इसके लिए उसको कहते हैं अधिकरण सिद्धांत। अधिकरण यानी क्या कि बेस, कि एक बेस आप सिद्ध कर देंगे उससे जुड़ी हुई बातें ऑटोमेटिक सिद्ध हो जाएगी। इसके लिए उसको बताया गया है अधिकरण सिद्धांत। बराबर है, ये बता दिया तीसरा सिद्धांत अधिकरण सिद्धांत। कोई एक मुख्य बात पकड़ लेनी है, उसके बाद जो बाय डिफॉल्ट उसके साथ साथ सिद्ध होती जाएगी, बहुत सारी बातें सिद्ध होती जाएगी एक बात स्वीकार करने से ही। बराबर है, ये हो गया अधिकरण सिद्धांत। अब चौथा होता है वो है अभ्युपगम सिद्धांत। बराबर है, चरक संहिता में व्याख्या बताई गई है अभ्युपगम सिद्धांतो नाम स यमर्थम असिद्धम अपरीक्षितम अनुपदिष्टम अहेतुकम वा वाद काले अभ्युपगच्छन्ति भिषक भिषजः। बराबर है, अर्थात क्या कि अभ्युपगम सिद्धांत किसको कहते हैं? बराबर है, जो टेम्पररी स्वीकार कर देते हैं वाद काल में, परीक्षा नहीं की है, वो हमारा मत नहीं है, लेकिन अभी जो बातें हमारे से सिद्ध होती है वो अभी उपयोगी है, इसके लिए टेम्पररी उसको स्वीकार किया जाता है, या तो विरुद्ध नहीं है इसलिए उसको स्वीकार किया जाता है। वास्तविकता से वो एक्चुअली हमारा सिद्धांत नहीं होता है, लेकिन कभी-कभी वाद काल में यानी कि कभी-कभी हम विशेष परिस्थिति में उसको स्वीकार कर लेते हैं, उसको कहते हैं अभ्युपगम सिद्धांत। न्याय दर्शन में मैं बोलूँ, जो गौतम मुनि ने न्याय दर्शन में बताया है, अपरीक्षितम अभ्युपगमात् तत्तत् विशेष परीक्षणम, तत्तद विशेष परीक्षणम अभ्युपगम सिद्धांत, यानी कि अपरीक्षित जिसकी परीक्षा नहीं की है, जो इस तरह के कोई सिद्धांत नहीं है, लेकिन क्या करते हैं कि कोई कोई विशेष काल में उसको स्वीकार किया जाता है, उसको अभ्युपगम सिद्धांत कहते हैं। चलिए देखते हैं हम उदाहरण के स्तर पर मैं बताऊं ताकि आपको समझ में आ जाए। हमारी एक पद्धति ऐसी है नोन टू अननोन, यानी कि जो आप जानते हैं उसका उदाहरण मैं दूंगा और न जानते हैं वहां तक मैं ले जाऊंगा, क्योंकि नोन आपके माइंड में है, सबकॉन्शियस में है, तो नोन से अननोन जानना बहुत सही रहता है। इसके लिए उदाहरण मैं बताता हूं आपको। जैसे कि कोई कोई बात ऐसी होती है, एक एक्सीडेंट हुआ था, दर्शन शास्त्र के प्रवचन स्वामी सच्चिदानंद जी विदेश में देते थे, अमेरिका में। स्वामी सच्चिदानंद जी बहुत अच्छे दार्शनिक है, वो प्रवचन देते थे अमेरिका में। उसमें एक एक्सीडेंट हुआ उसी समय, और अगले दिन का दर्शन का प्रवचन में ये था, चरक संहिता का ही रेफरेंस देकर वो वहाँ बोल रहे थे कि आयुष्य को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। आप याद रखिएगा, चरक संहिता में ये बात आई है। कभी हम तद्वित संभाषा का प्रकरण यहाँ पर लेंगे तो आपको ये सारी बातें बताएंगे कि आयुष्य निश्चित होता है या अनिश्चित होता है, आयुष्य निरूपक्रम होता है या सोपक्रम होता है। ये पूरी की पूरी परिभाषा आप आयुर्वेद के विद्यार्थी हो तो आपको जाननी है कि आयुष्य का बंद, आयुष्य कैसा होता है, क्योंकि चरक संहिता में आया है, ये पूरी की पूरी चर्चा आई है, उसको मैं दार्शनिक रूप से यहाँ पर प्रस्तुत करूँगा। तो वहाँ पर पूरी स्वामी सच्चिदानंद जी विदेश में पूरी की पूरी ये चर्चा कर रहे थे कर रहे थे कि आयुष्य सीमित और असीमित हो सकता है, यानी कि आयुष्य लंबा भी हो सकता है, उसको घटा भी सकते हैं, व्यसन वगैरह करेंगे तो, दिनचर्या ऋतुचर्या का पालन करेंगे तो आयुष्य बढ़ भी सकता है, ये सब चर्चा कर रहे थे। एक एक्सीडेंट हुआ उसी समय पर, एक्सीडेंट हुआ, बहुत गाड़ी जा रही थी और स्त्री चला रही थी, पीछे उसके पति बैठे थे, एकदम टर्न हुआ, टर्न में वो घूमने के लिए गए, एक्सीडेंट हो गया, on the spot on the spot brain haemorrhage हो गया और बहन चली गई, यानी कि उसकी पत्नी मर गई। तो पति को आघात लगा, उसके घर वालों को आघात लगा, बहुत ही अच्छी थी, मतलब धार्मिक थी, तो आघात लगा। आघात लगा तो उसके यहाँ बैठने के लिए बैठने के लिए गए। तब स्वामी जी ने ये बताया कि देखिए पूरा लिखा हुआ होता है, सबके मृत्यु लिखे हुए होते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि उसको गिल्टी थी कि मैंने पत्नी को क्यों गाड़ी दी, और बहुत ऐसा कर रहे थे कि तू चला मैं चलाऊँ, ऐसे उसको चलाने दिया। वो गिल्टी, वो पुरुष एकदम फ्रस्ट्रेट हो गया था गिल्टी के कारण, वो अपने आप को जिम्मेदार मान रहा था उसको गाड़ी चलाने देने से, और उसके मृत्यु का जिम्मेदार भी खुद को मान रहा था क्योंकि उसने गाड़ी चलाने के लिए दी थी। अब उसकी ये गिल्टी निकालनी बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि वो गिल्टी रही तो खुद भी जीने वाला नहीं था, खुद भी आत्महत्या की बात कर रहा था, खुद भी शोक में आ गया था। और उत्तर रामचरित में एक बात बताई गई है कि शोक क्षोभे च हृदयम प्रलापैरेव धार्यते, यानी कि शोक और क्षोभ के लिए हृदय जब भर जाए तब प्रलाप ही उसका आचरण होता है। प्रलाप उसको करने देना चाहिए, उसकी मन की सबकॉन्शियस की बातें निकाल देनी चाहिए। तो पुरोत्पीड़े तड़ागस्य परिवाह प्रतिक्रिया, ये सिद्धांत उत्तर रामचरित में भवभूति ने बताया है। पुरोत्पीड़े तड़ागस्य, पूरा जब खेत भर जाए तो पानी निकालना चाहिए, उसी तरह से मन भर जाए तो उसको खाली कर देना चाहिए। तो उसको आश्वासन स्वामी जी देते हैं। क्या देते हैं आश्वासन? कि ये सब लिखा हुआ होता है हर एक का, एक्सीडेंट भी लिखा हुआ था पहले से, आपका कोई दोष नहीं है, जो जो घटनाएं बनती है पूरी लिखी हुई होती है। वो बोले अच्छा ये लिखा हुआ था वो एक्सीडेंट? बोले कि हाँ लिखा हुआ था। पूरा पूरे लोग गए थे सत्संग वाले लोग। वो स्वामी सच्चिदानंद जी ने बताया कि ये सब लिखा हुआ है ऊपर, इसके लिए हुआ। हर एक घटना ये लिखी हुई होती है विधाता ने, इसके लिए होती रहती है। पूरा का पूरा लिखा हुआ है। लेख जो ललाट पर लिखे गए हैं वो राम को भी भुगतने पड़े हैं, कृष्ण को भी भुगतने पड़े हैं, तो हम तो क्या चीज़ है, हमको भी भुगतने पड़ते, इसमें किसी का कोई दोष नहीं होता है, विधाता पूरे लेख लिखते हैं। तो वो थोड़ा आश्वस्त हो गया, शांति हो गई उसको कि मेरा कोई दोष नहीं है, ये लिखा हुआ होता है। वो बोले कि एक्सीडेंट वो होने वाला था वो भी लिखा गया था। वो बोले हाँ वो भी लिखा गया था, मरने का समय भी लिखा हुआ था, उसी समय मरने वाली थी, एक्सीडेंट में नहीं मरती तो और किसी कारण से मर जाती, लेकिन मृत्यु लिखी हुई थी, मृत्यु अवश्यम भावी थी। अब लोग गए थे, वो लोग बाहर आए और उन्होंने प्रश्न किया कि स्वामी जी कल तो आप प्रवचन में बताते थे कि चरक संहिता में बताया है, दर्शन शास्त्रों में बताया है कि मृत्यु तो निश्चित नहीं होती है, वो घट भी सकती है, बढ़ भी सकती है, आगे पीछे भी हो सकती है। जो आयुष्य का सिद्धांत है वो जल्दी भी जा सकता है, देर से भी जी सकते हैं। तो इसमें क्या ये सही में लिखा हुआ था? आप तो कल मना कर रहे थे। स्वामी जी ने कहा नहीं, ये, ये सैद्धांतिक सत्य नहीं है, व्यावहारिक सत्य है। देखिए सिद्धांत कैसा वो जरूरी नहीं है, वही आप व्यवहार में बताएंगे। व्यवहार व्यवहार को देखकर चलता है, सिद्धांत अलग है, व्यवहार अलग है। व्यवहार में यदि ये बता देते उसको कि नहीं ये तेरी गलती है तो वो भी मर जाता। व्यवहार में उसको बचाने के लिए, उसके शोक दूर करने के लिए क्या बताया, ये बताया गया कुछ मानकर, यानी कि थोड़े समय के लिए स्वीकृत कर दिया उन्होंने, उसको कहते हैं अभ्युपगम सिद्धांत। वो वास्तविक सिद्धांत नहीं है, देखिए उसमें लिखा गया नहीं है, गाड़ी का एक्सीडेंट लिखा हुआ नहीं था, अभी कहना जरूरी था वो, क्योंकि अभी नहीं कहते तो हानि ज्यादा थी, बराबर। एक तो चली गई, उसको ला नहीं सकते। यहाँ वाद जीतने नहीं आए थे, वो स्थापना करने नहीं गए थे न्याय दर्शन के सिद्धांतों की। क्यों गए थे? आश्वासन देने गए थे। आश्वासन देने गए थे वो लोग, तो उसको ऐसी बातें करनी चाहिए जिससे वो व्यक्ति आश्वस्त हो। ये सत्य बातें नहीं करना जरूरी नहीं है। देखिए ये बात याद रखिएगा आप, सब जगह पर आपको सत्य बातें नहीं करनी है। जहां पर आप सत्य बात को करने के लिए आए हैं वहीं पर सत्य बात करनी है। मैं ये प्लेटफॉर्म पर सत्य बात करने आया हूं तो ये समझाने के लिए आया हूं, आपको आश्वासन देने के लिए नहीं आया हूं। लेकिन जब भी मैं आश्वासन देने के लिए किसी के घर पर जाता हूं तो मुझे वहां न्याय दर्शन के, भगवत गीता के सिद्धांत स्थापित करने में नहीं जाता हूं कि देखो कर्म का सिद्धांत ऐसा है, वो नरक में गया है। उसकी अच्छी बातें मैं बताता हूं। देखो उसको बताता हूं कि इसने सत्कर्म बहुत किए, मुझे भी पता है सत्कर्म नहीं किए हैं, मुझे भी पता है वो एकदम आवारा आदमी था, लेकिन वहां ये नहीं बताना है कि वो तो आवारा था इसके लिए नरक में जाएगा। हम ये बताते कि प्रार्थना करो उसकी सदगति होगी, अच्छे काम किए हैं उसने, भगवान उसको मोक्ष देगा। अब भगवान उसको मोक्ष नहीं दे सकता है क्योंकि खुद ही मोक्ष नहीं चाहता था जीवन भर, वो यहाँ तिकड़म ही तिकड़म करता रहता था। तो भी घर वालों को आश्वासन देने के लिए हमको बात बतानी पड़ती है कि भगवान उसको मोक्ष देगा, विष्णु सहस्त्र का पाठ करो, भगवद गीता का पाठ करो, भगवान मोक्ष देगा। अब इसको कहना पड़ेगा दर्शन शास्त्र के हिसाब से वो भगवान उसको मोक्ष नहीं देगा। वो किस हिसाब से हम बताते हैं? अभ्युपगम सिद्धांत से। जब जब सिद्धांत और व्यवहार विरोध में आ जाए तब तब व्यवहार का अनुसरण व्यवहार के समय पर हम करें, उसको अभ्युपगम सिद्धांत कहते हैं। चलिए देखते हैं क्या यहाँ पर आयुर्वेद के साथ क्या उसका संबंध है। कहते हैं द्रव्य को प्रधान मानकर कहेंगे, गुण को प्रधान। कोई ऐसा कहता है कि द्रव्य ही पूरा जगत है, हम स्वीकार करते हैं द्रव्य ही है। गुण और कर्म को हम नजरअंदाज कर देते हैं क्योंकि द्रव्य वो मान रहा है। तो ये हम कहते हैं ना, अकेली आमलकी काफी है, एक आमलकी से ही पूरा का पूरा ठीक हो जाएगा रसायन। तो और औषधियाँ की क्यों कही गई? कोई कोई कहता है तीन ही औषध हो, ये ये और ये, आमलकी पीपली और ये तीन औषधि से ही पूरा का पूरा विश्व का सार आ जाएगा, ऐसा है क्या? तो दूसरी औषधि क्यों है भाई? बराबर, ये तीन मानेंगे, केवल पचास औषधि से ही पूरे रोग ठीक हो जाएंगे, तो भाई दो हज़ार औषधियों की बात क्यों चरक ने की? कोई कोई कहता है रस की कोई जरूरत नहीं है, काष्ठ औषधि से ही सारा कुछ ठीक हो जाएगा, तो भाई रस की क्या आवश्यकता थी बताने की? लेकिन व्यक्ति बाद में पकड़ लेता है। कोई कोई नहीं पथी में कहते हैं वनस्पति के रस से सारे रस सारे रोग ठीक, वनस्पति का रस श्रेष्ठ, एलोवेरा जूस बेस्ट, कच्चा ही खाओ, कच्चा से सब कोई रोग चला जाएगा, डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, थायराइड, सूजन, वो वो लीवर प्रॉब्लम, ये सब कुछ कच्चा खाओ, पका नहीं, कच्चा, कच्चा से सारे रोग। हम उसको कहते हैं नहीं सही बात, आयुर्वेद में यही बताया गया है। अब वो एक पकड़ ली उसने बात एक मन में, उसका विरोध हम करके उसके मन से वो बात को निकाल नहीं सकते हैं। हाँ, और बात उसके मन को थोड़ा व्यापक करके डाल सकते हैं कि भाई ये कच्चा आपके हाथ में आया अभी, कच्चा चिट्ठा या कच्चे की बात में, और भी आयुर्वेद में पंचकर्म के सिद्धांत, पके की बात, संस्कृत अन्न की बात बताई गई है। आपने केवल छोटी सी बात आई और उस, उस कारण आपका रोग मिट गया। आपका रोग मिट गया जरूरी नहीं है पूरे विश्व का रोग उससे मिटेगा, जरूरी नहीं है वो प्रथा पूरे सत्य के आधारित हो। आपका रोग मिट गया बात जरूर सही है। ये तो क्या हुआ, मेरा कोई उपकार करे, गुरुजी को, गुरुकुल को डोनेशन दे और मैं ये मान लूं कि यही भामाशाह है, पूरे विश्व में दान दिया है तो इसी ने दिया, क्योंकि इसने मैं मुझे दिया है, मुझे फायदा इससे हुआ है, तो भामाशाह होंगे कोई इतिहास में राणा प्रताप को दिया होगा, उससे भारत शायद बचा भी होगा, लेकिन मेरे लिए भामाशाह ये है, वो नहीं है, क्योंकि ये मुझे दे रहा है। तो ये जब व्यक्ति की मानसिकता होती है, चिकित्सा पद्धतियों में ऐसी मानसिकता बहुत काम करती है, तो जिसके हाथ में जो आए, जिसके हाथ में एक्यूप्रेशर आए वो मानता है कि एक्यूप्रेशर जैसी विश्व में कोई पद्धति नहीं है। जिसके हाथ में कच्चे की बात आए, नेचुरोपैथी आए, नेचुरोपैथी का डिटॉक्सिफिकेशन आए, तो वो, वो लोग अंश में मान लेते हैं। अंधे आदमी आ गए थे हाथी के लिए परीक्षा करने के लिए, दस अंधे आदमी को भेजा था, हाथी कैसा है वो लिखना है। दस अंधे आदमी गए, हाथी की किसी को सूंड पकड़ में आ गई तो उसने कहा कि हाथी ऐसे हिर फिर सकता है इस तरह से और बिल्कुल गोल जैसा होता है। किसी के हाथ में पैर आ गए तो वो बोले कि हाथी तो इतना बड़ा होता है और इस तरह से उठाना भी शक्य नहीं है, थोड़ी थोड़ी देर में इस तरह से हिलता जुलता रहता है। किसी के हाथ में दांत आ गए तो वो बोला कि हाथी हाथी ऐसा लंबा होता है, इस तरह से अणी वाला होता है, मतलब उसकी नोक होती, नोच होती, नोक होती है इस तरह से। किसी के हाथ में कान आ गए तो वो बोले हाथी ऐसा होता है। सब दसों लोगों ने हाथी का वर्णन किया एक एक अंग को पकड़कर। इसी तरह से अनेक प्रकार की पद्धतियां बताती है कि कच्चे से ठीक होगा, कोई को पॉइंट से ठीक होगा, कोई ये सारा कुछ बेकार है, मर्म ही बिल्कुल आसान है, मर्म का दबाव ठीक कर दो रोग को। कोई कहते बाकी सब कुछ दवाई बवाई बेकार है, डिटॉक्सिफिकेशन ठीक है, एनिमा लगाओ, एनिमा लगाओ, मल को दूर करो, मल को दूर कर दो, बस डिटॉक्सिफिकेशन कर दो, बाकी कुछ बाकी सब है। कोई कहते उपवास लंघनम परम औषधम, उपवास ही ठीक है, इसलिए ऋषि मुनियों ने उपवास बताया है, उपवास ही सर्वश्रेष्ठ है। किसी के हाथ में एक्यूपंक्चर आ जाता है, किसी के हाथ में अग्निकर्म जैसी पद्धति आ जाती है, किसी के हाथ में फ्रूट आ जाते हैं, किसी के हाथ में जूस आ जाते हैं, किसी के हाथ में पत्ते आ जाते हैं, किसी के हाथ में मूल आ जाते हैं, किसी के हाथ में क्वाथ आ जाते हैं, किसी के हाथ में त्रिफला गूगल जैसी दवाई आ जाती है। सब लोग कहते हैं कि यही सर्वश्रेष्ठ है। लेकिन आयुर्वेद के पूर्णता से आप देखेंगे उसको तो आयुर्वेद के सारे सिद्धांत व्यापकता की दृष्टि से देखते हैं कि जगह जगह पर एक एक का उपयोग है और जगह जगह पर एक एक की मर्यादा है। कोई कोई बातों में हरितकी, आयुर्वेद देखिए कितने तटस्थ दृष्टि वाले महर्षि है, हरितकी की कितनी प्रशंसा की है, शायद कोई औषधि की प्रशंसा इतनी की है जिसकी एक हरड़ की की हो। हरितकी की इतनी प्रशंसा की, माता से भी बढ़कर हरितकी को बताया, यस्ति यस्य नास्ति गृहे माता तस्य माता हरितकी कदाचित कुपिता माता नैव कुप्या हरितकी। यानी कि माता कभी भी गुस्से हो सकती है, बच्चे का नुकसान कर सकती है, हरितकी कभी बच्चे का नुकसान नहीं करेगी। इतना होने के बावजूद भी हरितकी की मर्यादा ये भी बताई कि ऐसा मत समझना बाद में जो भी हो आप हरितकी खा लो, जिसको भी चाहो, गर्भवती महिला को हरितकी नुकसान भी कर सकती है। बच्चे को जब बुखार आया हो तब हरितकी नहीं देनी है, टीबी हुआ हो, क्षय का रोग हो तब हरितकी नहीं देनी है। तो हरितकी की मर्यादा भी दी है। दूसरी पथियों में और आयुर्वेद में यही सिद्धांत काम कर रहा है कि जो ऋषि मुनि उसका गुणगान गाते हैं वही ऋषि मुनि उसकी मर्यादा जानने को भी बताते हैं कि आप अकेले उसका प्रचार करने मत लग जाना कि हरितकी के सिवाय और कुछ नहीं है, और भी बहुत कुछ विश्व में है और हरितकी की भी बहुत सारी मर्यादा है, उसको योग्य समय पर, योग्य काल पर, योग्य व्यक्ति पर ही प्रयोग किया जा सकता है। आयुर्वेद के सारे औषधों में नियम लागू है कि उसकी मर्यादा भी, उसका महत्व भी अपनी अपनी जगह पर है, उसकी मर्यादाएं भी उसी समय बताई दी जाती है, ताकि सब जगह पर विवेक से ही औषध का प्रयोग करें, विवेक से ही आहार द्रव्य का प्रयोग करें। तो ये हमने चार सिद्धांत जाने। अभी चारे चार सिद्धांत आपको एकदम क्लियर हो गए होंगे। मैं फिर से बता देता हूँ, एक सर्वतंत्र सिद्धांत था जो सब जगह स्वीकृत बातें हैं, उसकी बात आएगी। प्रतितंत्र सिद्धांत की बात करते हुए मैंने ये बताया था कोई कोई जगह पर स्वीकृत होते हैं, कोई कोई जगह पर स्वीकृत नहीं होते। अधिकरण सिद्धांत के समय पर मैंने बताया एक वस्तु को स्वीकार करने के बाद और बहुत सारी वस्तु सिद्ध हो जाती है, उसको हम अधिकरण सिद्धांत कहते हैं। वो एक कोई वस्तु को स्वीकार कर ले, उसके बाद उससे जुड़ी बहुत सारी बातें सिद्ध हो जाती है, उसको अधिकरण सिद्धांत कहते हैं। उसके बहुत सारे उदाहरण मैंने यहाँ आत्मा के विषय में दिए थे। अभ्युपगम सिद्धांत माने टेम्पररी आपने स्वीकार किया है व्यवहार को देखकर, वो आंशिक सत्य होता है। जैसे कोई नेचुरोपैथी वाले व्यक्ति आपको बताए कि रस से ही ठीक होता है, तो आपको उसके साथ झगड़ना नहीं है, विरोध नहीं करना है, स्वीकार लेना। आयुर्वेद में यही बताया है। एलोवेरा जेल, एलोवेरा जूस की बात कर रहे हो, आयुर्वेद में तो सालों पहले चरक ने बता दिया एलोवेरा के बारे में, सालों पहले नीम का रस पीने को बताया, लेकिन वो नीम का जो गिलास भरकर बताता है वो चरक ने नहीं बताया है, वो नपुंसक कर देगा, वो बेचारा सीमित बुद्धि वाला है। कोई कोई बताएगा कि पी सकते हैं रोज ग्लास फुल, भी वो ग्लास फुल दूध, तो दूध की बात आयुर्वेद ने सालों पहले बता दी। हमको ऐसा कहना है कि देखो चरक ने सालों पहले एक नहीं आठ प्राणी के दूध के बारे में बताया, लेकिन ग्लास फुल दूध नहीं बताया, बराबर। दूध का मात्रा बता दी कि ग्लास फुल पियोगे तब तो सही बात उनकी निकलेगी दूध जहर है, लेकिन कब जहर है? ग्लास फुल जहर है। मात्रा में कब जैसा पियोगे अमृत का फल है, ग्लास फुल पियोगे जहर बन जाएगा। तो वो उसकी समान स्वीकृति करते हुए बताना, लेकिन अंदर समझना है ये पूर्ण सत्य नहीं है, उसके साथ विरोध में नहीं उतरना है, लेकिन जानना है कि ये बेचारे के हाथ में एक छोटी सी बात आ गई है, एक छोटी सी बात आ गई तो उसको वो मान लेता है कि ये तो बहुत बड़े मेरे हाथ में नया आ गया। किसी ने डाइट सिस्टम देगी तो मानने लगा कि आज तक लोग कैंसर थे, डायबिटीज थी, थायराइड थे, अब तो पूरा चले जाना वाला है क्योंकि एक डाइट सिस्टम हाथ में आ गई। और वो भी इतना महापुरुष बड़ा है कि एक पाँच मिनट बात करने का बाईस हजार लेते हैं, पांच मसाले का बॉक्स कर देते हैं, पांच मसाले बॉक्स पच्चीस हजार में बेचते हैं। तो ऐसी उसकी हवाएं फैलाई जाती है। ये तंत्र के बारे में बताओगे, एक वीडियो बनाना है, और यदि ये तंत्र के बारे में कोई भी वीडियो बना दे इस तरह से तो हम इसको छोड़ने के लिए तैयार है। भारत रत्न उनको हमारे तरफ से तो कम से कम दे देंगे उनको। तो ये मैं छोटा सा चरक के रज के बराबर नहीं हूं, और यदि मैं इतना समझा पा रहा हूं तो मेरे से तो मेरे गुरु हजारों गुना, उसके गुरु उतने हजारों गुना बड़े, ऐसे करके चरक का एंड कहाँ आएगा? तो इसलिए आपको मानना ही पड़ेगा चरक संहिता के विषय में कि यदि हस्ति तदन्यत्र यन्नेहास्ति न तत्क्वचित।
जो यहाँ है बराबर है, वो कहीं देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन बाकी सारी पथियों में, सारी पद्धतियों में जो जो वस्तुएं आप देखेंगे, सीखेंगे, आयुर्वेद में ही उसके मूल देखने को मिलेंगे। बस ज़रूरत ये है आयुर्वेद में इस तरह के अध्यापन कराने की, सिखाने की, इसी की ज़रूरत है। अब देखते हैं कि इस तरह के सिद्धांत जो चार मुख्य दिए गए हैं, उसके बाद इसी क्रम से कौन से कौन से सिद्धांत आयुर्वेद में प्रचलित हो गए हैं, जो आयुर्वेद में प्रचलित सिद्धांत है जिसको बहुत परीक्षा के बाद स्वीकार किया गया है, वो सिद्धांत हम देखते हैं। ये प्रसिद्ध नहीं है, न्याय दर्शन का बेस है, आयुर्वेद का बेस है। अब ये बेस के ऊपर कौन से सिद्धांत स्वीकार किए गए हैं, चलिए देखते हैं। तो आपने ये नाम सुना होगा, त्रिदोष सिद्धांत, वात पित्त कफ का सिद्धांत। उसके बाद त्रयोपदश, त्रयोपस्तंभ सिद्धांत, जिसकी बात हम पहले बता दी, हमने कर दी है। त्रय उपस्तंभ होते हैं, बराबर है, आहार निद्रा ब्रह्मचर्य वगैरह। पंच महाभूत पृथ्वी जल तेज वायु आकाश का सिद्धांत। सप्त धातु का सिद्धांत भी पता है आपको, सात धातुएं होती है। त्रिदंड सिद्धांत, शरीर मन और आत्मा का सिद्धांत, जिसपे पूरा का पूरा खड़ा है हमारा शरीर। उसके बाद षडरस का सिद्धांत हमने जाना अभी ही। पुनर्जन्म मोक्ष सिद्धांत, जो आयुर्वेद दूसरी पथियों से अलग होता है, ये सिद्धांत को मानने के कारण वो मानता है कि हमारे जो भी व्याधियां होती है वो पूर्व जन्म कृतम पापम व्याधि रूपेण बाधते, पूर्व जन्म के कारण है, पूर्व जन्म में जाकर आपको दूर करने होंगे। पूर्व जन्म में कैसे जा सकते हैं, इसके लिए तत्शांतिर औषधेर दानेर जपेर होमेर अर्चनादि भी, यानी कि वो भी देव व्यपाश्रय चिकित्सा से आप पूर्व जन्म के कर्मों को नष्ट कर सकते हैं, मूल को नष्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर पुनर्जन्म मानते हुए आयुर्वेद ने सत्वावजय और देव व्यपाश्रय चिकित्सा की चिकित्साओं के सिद्धांत को भी मान्यता दी, जिसकी बात हम करेंगे। तीन प्रकार की चिकित्सा को, त्रिविध चिकित्सा का सिद्धांत है वो, वो भी हम बात करेंगे। त्रिएषणा का सिद्धांत बताया है चरक मुनि ने, त्रि, तीन प्रकार की ऐषणाएं व्यक्ति के व्यक्ति में होती है। त्रिविध मल का सिद्धांत है। निदान पंचक का सिद्धांत है, जिसके ऊपर माधव निदान में बहुत सारी बातें बताई है। निदान माधव श्रेष्ठ, इसीलिए उक्ति प्रसिद्ध हो गई है। क्रियाकाल का सिद्धांत है, षड्विध क्रियाकाल आयुर्वेद की संहिताओं में मान्य किया गया है। और त्रिगुण सिद्धांत यानी कि सत्व रज और तम, जैसे शरीर के स्तर पर तीन प्रकार के दोष वात पित्त कफ होते हैं, उसी तरह से त्रिगुण यानी कि सत्व रज तम मन के स्तर पर होते हैं, उसकी भी स्वीकृति बताई है। तो ये पूरे के पूरे मूलभूत सिद्धांत आयुर्वेद के बताए गए हैं, उसके ऊपर आपको आसानी से समझ में आए इसलिए हम एक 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 सिद्धांतों को आपको समझाते जाएंगे। आपको नोट बनानी है, प्रतिदिन उसका अध्ययन करना है और आयुर्वेद को सीखने के लिए संकल्प करना है कि जो संस्कृति आर्य गुरुकुलम के कारण, परम पूज्य विश्वनाथ दातार गुरु जी की तपस्या के कारण आपको आज भारत में सर्वप्रथम ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि इस तरह के सिद्धांत आप घर बैठे निस्वार्थ निःशुल्क रूप से आप सीख सकते हैं। तो इसके प्रति आपको जागरूक होकर आयुर्वेद के अध्ययन की शुरुआत घर पर कर देनी है। तो चलिए इस वीडियो में हमने इतना बताया। अब आप ये सिद्धांतों का अध्ययन करेंगे, सिद्धांतों की नोट बनाएंगे और एक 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 सिद्धांत को समझकर आप जिस पथि में हैं उस पथि का व्यवस्थित अध्ययन करके आयुर्वेद के ये मूल सिद्धांत कैसे अन्य पथियों में भी व्यवहार के रूप में लागू होंगे उसको भी आप सीखेंगे। तो आपकी बुद्धि तर्कयुक्त बातें आपकी बुद्धि स्वीकार करे, आप खूब मेहनत करें, संकल्प के साथ आयुर्वेद की संहिता को वह का अध्ययन करें और आयुर्वेद के ऋषि मुनियों के प्रति कृतज्ञतापूर्वक ज्ञान के प्रति उनके हम नतमस्तक हो, इतना कहकर भगवान धन्वंतरी की प्रार्थना के साथ आज का सेशन हम समाप्त करते हैं। नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरारोगभयमृत्युनाशं धातारमीशं विविधौषधीनाम्।